जब भी हम रेस्टोरेंट या ढाबा की Dal Tadka देखते हैं तो सोचते हैं ये कैसे बनाते हैं जो इतना टेस्टी होता है। तो क्यों ना आज हम इसे घर पे ही ट्राई करें और बनाएं एकदम रेस्टोरेंट और ढाबा जैसा Dal Tadka. तो दोस्तों, इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे जो है एक कटोरी चने की दाल ली है, जो कि मैंने आधे घंटे पहले इसे भिगो के रख दिया था। जब भी दाल बनाएं तो आधे घंटे कम से कम, नहीं तो पंद्रह मिनट तो इसे भिगो के ज़रूर रखें। इससे जो है दाल में स्वाद बहुत आता है। और इसे जो है पलट लेंगे कुकर में। और जितना हमने जो है यहाँ पे दाल लिया था ना, तो उसका डबल जो है यहाँ पे डालेंगे हम पानी, क्योंकि जब भी हम दाल बनाते हैं तो कभी पानी कम हो जाता है या कभी ज़्यादा हो जाता है। तो हमेशा इसी नाप के अनुसार रखें, जितनी दाल ले उसका डबल जो है पानी ले। तो बस अब इसमें डाल देंगे हम आधी चम्मच नमक, इससे जो दाल है बहुत जल्दी गलेगी। साथ में यहाँ पे डाल देंगे एक चौथाई हल्दी पाउडर, इससे जो दाल है ना उबालते टाइम जो है सीटी से बाहर नहीं निकलेगी। तो बस अब इसे जो है रख देंगे गैस पे, और गैस पे रखने के बाद जो है इसमें लगाएंगे हम तीन से चार सीटी। मैंने दाल भिगो के रखी हुई थी, इसलिए इस पे जो है तीन से चार सीटी लगाएंगे। अगर आपने दाल भिगो के नहीं रखी है तो कम से कम जो है चार से पाँच सीटी लगाएं, पहली हाई फ्लेम पे और बाकी लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे जो है सीटी आ चुकी है, कुकर ठंडा हो चुका है। तो मैंने इसका ढक्कन खोल लिया है और चेक कर लेते हैं कि जो दाल है वो पकी है या नहीं पकी है। तो इसके लिए हाथ से जो है चेक कर लेंगे, थोड़ा गर्म है लेकिन फिर भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो है दाल हमारी गल चुकी है। यहाँ पे ना दाल सिर्फ नाइन्टी परसेंट ही हमें उबालनी है, क्योंकि दाल बाद में भी पकेगी तो ये ज़्यादा ही ओवर कुक हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैंने डाला है दो चम्मच तेल, और तेल को गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद तेल में डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक तेज़पत्ता। तो इसे थोड़ा सा चटकने देंगे। चटकने के बाद यहाँ पे डालेंगे एक मीडियम साइज़ प्याज, जो कि मैंने बारीक चॉप करा हुआ है। और प्याज को जो है चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे, जब तक कि ये गोल्डन ना हो जाए तब तक इसे भूनना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो इसके लिए जो है करछी को चलाते रहे, नहीं तो जो प्याज है वो जल जाएगा। तो अब यहाँ पे मैं डालूंगी बारीक कटा हुआ लहसुन। तो मैंने यहाँ पे जो है एक चम्मच लहसुन लिया है, आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। साथ ही एक चम्मच लिया है अदरक और एक कटी हुई हरी मिर्च, और इन सबको जो है एक मिनट के लिए पका लेंगे प्याज के साथ, ताकि इनका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। आप चाहें तो लहसुन अदरक का पेस्ट का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन्हें पकाने के बाद अब यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ और एक मिनट के लिए पका लेंगे। हल्दी और मिर्च पहले पकाने से जो दाल का जो कलर है ना बहुत अच्छा आता है। तो अब मैंने यहाँ पे ना एक मीडियम साइज़ टमाटर लिया था, जो कि मैंने जो है कद्दूकस कर लिया था। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पे मैंने डाला है नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर।
तो इसे जो है एक मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद जो है इसे ढक के पका लेंगे ताकि जो टमाटर है वो जल्दी ही सॉफ्ट हो जाए। तो कम से कम जो है तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे पका लेंगे और तीन से चार मिनट बाद जो है ढक्कन हटाएंगे और टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो टमाटर है हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो एक बार ना करछी से इस तरीके से प्रेस कर लेंगे ताकि जो टमाटर हैं वो जल्दी ही सॉफ्ट हो जाएं। तो ये देखिए जो टमाटर हैं हमारे एकदम गल चुके हैं और जो तेल है इनमें से वो सेपरेट हो चुका है। तो अब यहाँ पे डालेंगे जो हमने उबाल के दाल रखी हुई थी ना, तो उसे जो है मसालों में डाल देंगे और उसके बाद जो है इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। तो यहाँ पे जो पानी है वो कम लग रहा है दाल में, तो उसी कुकर में जो है हल्का सा पानी डाल के, यानी कि आधी कटोरी के करीब जो है मैंने यहाँ पे पानी डाला है। दाल में पानी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि जो होटल और रेस्टोरेंट वाले हैं वहाँ तो दाल मिलती है एकदम गाढ़ी, तो इसलिए यहाँ पे जो है ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें। और अब यहाँ पे डालूंगी मैं आधी चम्मच गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद जो है पाँच से सात मिनट के लिए जो है दाल को उबलने देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। यहाँ पे जो है ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल ना करें क्योंकि दाल में ज़्यादा मसाले अच्छे नहीं लगते हैं। दाल जितनी सिंपल हो उसमें उतना ही ज़्यादा स्वाद आता है। पता तो रहना चाहिए ना कि हम दाल खा रहे हैं या मसाले खा रहे हैं। तो बस पाँच से सात मिनट बाद जो है इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस यहाँ पे जो है हमारी दाल बनके तैयार है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, घर में तो भाई हम ऐसे ही खाते हैं, लेकिन होटल और dhaba style बनाना है तो उसके लिए तड़का लगाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच घी गरम कर रखा था और गरम घी में मैंने डाला है लंबे कटे हुए अदरक और दो सूखी लाल मिर्च, साथ में ही जो है एक कटी हुई हरी मिर्च जो कि मैंने लंबे में कट कर रखा है और इसे हल्का सा जो है ठंडा होने देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है आधी चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। भाई दाल में कलर चाहिए तो उसके लिए कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल ज़रूर करें। और बस दाल में यहाँ पे लगा देंगे तड़का, तो बन गई ये हमारी तड़का वाली दाल। तो बस अब इसे जो है चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो तड़का है वो पूरी दाल में अच्छे से लग जाए। तो बस अब ना इसे हम दो मिनट के लिए जो है ढक के रख लेंगे और फिर उसके बाद देखिएगा कि जो दाल में कलर है वो कितना अच्छा आएगा। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं यहाँ पे इसे जो है ढक्कन हटाती हूँ दाल में और ये देखिए लग रही है ना हमारी दाल एकदम रेस्टोरेंट और dhaba style Dal tadka. तो बस अब इसे जो है करेंगे हम प्लेट में सर्व। तो फ्रेंड कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। साथ ही आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय।